हाय एवरीवन, स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करते हैं टू पीस थ्री पीस का कैसे कैसा होता है देखने में। अगर आप लोग अच्छा से पोलिनेशन नहीं करेंगे, अच्छा मेल टू फीमेल में जो पाउडर और जो फूल डालते हैं इसका अंदर अच्छा से नहीं लगेगा तो ऐसा होता है। देखिए देखिए थ्री पीस, इधर भी थ्री पीस दिखाई दे रहा है। देखिए ये सारा थ्री पीस हो गया है, शायद पाउडर नहीं लगने से ऐसा हुआ। ऐसा बात नहीं है, सिर्फ पाउडर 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 से भी नहीं होता है ये, कभी किसी साल में ऐसे ही होता है, ज़्यादा थ्री पीस 2 पीस निकलता है। शायद क्लाइमेट चेंज होने का भी इसमें असर होता है, इसलिए ऐसा हो जाता है। पोलिनेशन का काम तो अच्छा ही करते हैं, लेकिन कभी कभार किस साल में ऐसे ही हो जाता है, किसी साल में, सब साल नहीं होता है, कभी कभी ज़्यादा सगाई में ऐसा होता है। टू पीस थ्री पीस, ये देखिए किसी किसी में बस एक दाना है। देखो देखिए पूरा ये सब टू पीस थ्री पीस निकला है, एक दाना इसमें बचा है बस। ये हर साल नहीं होता है, ये कभी कभार ऐसा हो जाता है। लेकिन पाउडर भी अगर अच्छा से नहीं लगाओगे, जो मेल मेल ट्रीज का फ्लावर होता है वो अंदर अच्छा से नहीं लगाएंगे, अच्छा से पाउडर नहीं लगाएंगे, फिर भी ऐसा होता है। तो आप लोग ध्यान दीजिए, पाउडर भी अच्छा से नहीं मारेंगे तो ऐसा होता है। तो थ्री पीस इसी को बोलते हैं, थ्री पीस 2 पीस। ये देखिए सब ये थ्री पीस है, तीनों तरफ निकला हुआ है। इसमें सब थ्री पीस इस बार ज़्यादा निकल गया है। सगाई है ये, सगाई में ही ऐसा ज़्यादा होता है, बाकी और खजूर में नहीं होता है। ये देखिए इस साइड में फिर कितना अच्छा हुआ है दाना, इस साइड में देखिए ऐसा हुआ है। ये देखिए कितना अच्छा हुआ है, बस सब फूल में नहीं है, किसी किसी में है। ये देखिए इधर भी कितना अच्छा है, इस साइड में देखिए कितना अच्छा है। इसका आधा अच्छा है तो आधा ख़राब हो गया है। इस बार मेरे को लगता है ये मौसम के कारण से हुआ है ऐसा, क्योंकि अगले साल ऐसा हुआ नहीं था, अच्छा था। इस बार जल्दी गर्मी भी आ गया, इसीलिए भी हो सकता है। तो आप लोग भी अच्छा बनाना है खजूर तो पाउडर अच्छा से लगाइए, फूल अच्छा से डालिए उसका अंदर, जो कि पाउडर लगना चाहिए पूरा फीमेल ट्रीज का फ्लावर में, तब जाकर दाना अच्छा होगा। अगर अच्छा से नहीं लगाएंगे तो ऐसे ही दाना होगा, टू पीस थ्री पीस। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। So thank you for watching.